नमस्कार, आज हम आपको बताएंगे कि transmission line में fault होने पर भी हमें पावर कैसे मिलती रहती है। यहाँ पर हमने एक बहुत ही सिंपल ट्रांसमिशन सिस्टम दिखाया है और ये सिंगल लाइन डायग्राम के फॉर्म में है। इसको सिंगल लाइन डायग्राम क्यों कहते हैं? वैसे तो पूरा सिस्टम थ्री फेज का है, लेकिन हमने सिर्फ एक लाइन दिखाई है और यहाँ पे यहाँ तीन लाइन दिखा देते हैं। इसका मतलब होता है कि ये थ्री फेस है, तो ये पूरा सिस्टम थ्री फेस है। ये जनरेटर है जहाँ पावर जनरेट होती है, ये लो वोल्टेज पे जनरेट करते हैं। ये स्टेप अप ट्रांसफार्मर है जिसकी मदद से लो वोल्टेज को हाई वोल्टेज में बदल देते हैं। और ये transmission line है जहाँ हाई वोल्टेज ट्रांसमिशन होता है। और ये लोड है और यहाँ पर फिर एक स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर लगा देते हैं जो हाई वोल्टेज को लो वोल्टेज में बदल देता है। यहाँ पे हमने हाई वोल्टेज 220 केवी लिखा है, मगर कुछ और भी हो सकता है। और ये लाइन काफ़ी लंबी होती है, 100 किलोमीटर, 200 किलोमीटर, 300 किलोमीटर कुछ भी हो सकती है। अब मान लीजिए इस transmission line में कहीं fault आ गया और कोई तार टूट गया, तो मैं तार तोड़ देता हूँ। देखिए ये तार टूट गया। अब हमने एक तार दिखाया है, अगर थ्री फेस है तो कोई एक फेस टूट जाएगा तो भी प्रॉब्लम होगा, तो अब पावर यहाँ ट्रांसमिट नहीं हो पाएगी, लेकिन फिर भी हमें यहाँ पे पावर मिलती है। वो कैसे मिलती है मैं अभी बताता हूँ। पहले हमने यहाँ पे एक लाइन दिखाई थी, यहाँ पे दो हैं, एक ये और एक ये। तो पावर इससे भी ट्रांसमिट होती है और इससे भी ट्रांसमिट होती है। मगर इन दो लाइनों में मान लीजिए एक लाइन में fault आ जाए, मान लीजिए यहाँ पे fault आ जाता है, इसमें fault आ गया, तो पावर इससे बहती रहेगी और हमें यहाँ पावर मिलती रहेगी। मगर इस लाइन को हमें निकालना पड़ेगा ना, या रिपेयर करना पड़ेगा। वो कैसे करते हैं मैं बताता हूँ।
ये जो transmission line है उसके दोनों साइड में ऐसा सिस्टम रहता है, यहाँ पर भी और यहाँ पर भी, इधर भी रहता है, हमने खाली एक लाइन में दिखाया है। तो जब फॉल्ट आता है तो क्या करते हैं, ये ब्रेकर हैं, ये भी ब्रेकर है और ये भी ब्रेकर है, इसको ओपन कर देते हैं। जब ओपन करेंगे तो ये लाइन पूरी की पूरी इधर से और इधर से डिस्कनेक्ट हो जाएगी। फिर ये वाला पॉइंट ग्राउंड कर देते हैं, ये और ये आइसोलेटर हैं, इनको क्लोज कर देते हैं। ये दोनों ब्रेकर ओपन हो जाएंगे और ये दोनों आइसोलेटर क्लोज हो जाएंगे। जब क्लोज हो जाएंगे तो ये अर्थ हो जाएगा, ये अर्थ है। तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक की लाइन इन दोनों से अलग हो जाएगी और ग्राउंड हो जाएगी। फिर इसको रिपेयर कर सकते हैं और जब रिपेयर हो जाती है तो उसके बाद पुनः इसको ओपन करके दोनों को इनको क्लोज कर देते हैं और पावर फिर दोनों लाइन से बहने लगती है। और जब एक लाइन हटा देते हैं, खाली एक लाइन रह जाती है, तो transmission line की कैपेसिटी कम हो जाती है। अब आज यहीं समाप्त करते हैं।